ना रायन, ना रायन, हे मयूरेश्वर, आपको दंड देने का माता का उदेश्य पुण हुआ, अब यदि आप आग्या दें, तो मैं आपकी ये लोह शंकला खोल दूँ, नहीं देवर्शी, मैं अपनी माता के न्याय का अपमान नहीं करना चाहता, ना रायन, ना रायन, हे मयूरेश्वर, तो क्या आप इसी लोह शंकला में बंदे रहेंगे, नहीं देवर्शी, मेरे इस मयूरेश्वर अवतार का उदेश, इस घटना के साथ पूर्ण हुआ, अब मैं इसी स्वरूप में, इस कैलाश की और आप सब की विदा लेकर, श्री मह महागणेश के पास जा रहा हूँ, ओम श्री महागणेशाय नम, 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 झाल झाल मैं सत्य और सदाचार की प्रतीक भक्ती हूँ मैं सत्य व्रती और सदाचारी का आपूशन हूँ इतनी से सामगरी से मेरा क्या होगा तुम सब भी तो हो यहां इतना ही है हमें इसी से संतोश करना पड़ेगा संतोश मैं करूँ अथ्वा तुम सब हम सभी संतोश करेंगे नहीं ऐसे बोजन से क्या लब जिससे ना भूख शाथ हो ना आनन्द आए जाओ इदर उदर ढूंडो कुछ ना कुछ तो मिली जाएगा अरे वहां फलों के कितने पेड़ हैं अब तुम सब इखाओ स्वादिश्ट है अब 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 देवी अहिल्या शीकर चलो पूजा का समय हो गया है अब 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 स्वामी किसी ने हमारा आश्रम उजार दिया लगता है कई सारे जंगली पुशियों गुस आये थे नहीं देवी अहिल्या यह कार्य किसी पशुका नहीं है गौरी पुत्र गणेश स्वामी गौरी पुत्र गणेश को हमारा आश्रम उजारनी की क्या अवश्यक्ता थी हम तो स्वहमी उनके अतिती सतकार के लिए ततपर थे के गौरी पुत्र गणेश ने यह उचित नहीं किया हमें इसका विरोध करना होगा बाल लीलाओं की भी एक सीमा होती है स्वामी भालक तो बालक ही होते है न यदि बालकों का बालक पन रिशी और आश्रमों की मर्यादाओं का उलंगन करने लगे तो उसका विरीजारना और महादेवी गौरी के पुत्र हैं इसी कारण इसी कारण देवी अहल्या उनका उत्तरदाइत्व औरों से अधिक है शिव और पार्वती का पुत्र जो कारे करेगा संसार उससे आदर्श ग्रहन करेगा बाल लीलाएं उद्धंडता तक पहुच जाएं इससे पूर उन्हें रोग देना चाहिए हम इसका विरोध अवश्य करेंगे प्रणाम पिताश्री प्रणाम माताश्री मयूरेश्वर को कहां छोड़ाय करतिके तुम्ही इतने विलम कैसे हो गया कुमार शमा करे माता विलम का कारण आप मयूरेश्वर से ही पूछ लीजेगा वो मेरी कोई बात ही नहीं मानता है माता देवी पार्वती कुमार के विवहार से ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों भाई किمن्मोटाव हो गया है परन्तु मयूरेश्वर कार्थिकेए के साथ लौटा क्यों नहीं? मयूरेश्वर कहीं बाल लीलाओं में खोया हुआ है वो शुवगणों के बालकों के साथ कहीं रम गया है बाल लीलाओं में ऐसा क्या रम ना? कि माता-पिता की चिंता ही नहाओ उसे, आने दीजिये उसे स्वामी, गौरीपुत्र गणिश, साक्षात महागणिश के अवतार है इसलिए उनकी बाल लीलाओं भी चमतकारी हैं और हो सकता है कि हमारा उजड़ा हुआ आश्रम पहले जैसा हो गया हो यह प्रश्ण उजड़ने और सवरने का नहीं है देवी अहिल्या, यह प्रश्ण है मर्यादा का यह भी तो हो सकता है स्वामी कि बालकों को भूक लगी हो और हमी आश्रम में ना पाकर उन्होंने स्वयम ही भोजन सामगरी ढूंड कर खाली हो योगेश्वर और यगेश्वर भगवान शिव का पुत्र क्या अपनी भूग पर नियंत्रण नहीं रख सकता ऐसा कारे मनुष्य नहीं करते राक्षस करते हैं और हमें तो कभी राक्षस होने भी तरह नहीं सताया हम कहां जा रही है कैलाश कि मैं युरेश्वर श्री गणेश की उद्धन्डता को महादेव से अवगात करवाने प्रणाम निश्रीवर प्रणाम माता अहलिया आप शिव पार्वति की पुत्र श्री गणेश है ना आपने ऐसा क्यों किया देखें मुलिवर कितने क्रोदित हो रहे हैं माता ना तो मैं आपको अपना परिचे दे सकता हूं और ना ही मैं आपको आपके प्रश्न का उत्तर दे सकता हूं क्या आपको एक रिशी के क्रोद की तनिक भी चिंता नहीं है चिंता के कारणी तो यहां पर रुका हूं माता पर अंतु रिशिवर का क्रोध यहां शान्त नहीं होगा तो कहां शान्त होगा वहीं पहुचकर जहां जाने के लिए आप दोनों आश्रम से निकले थे प्रणाम देवी पार्वती आश्र है मयूरेश्वर अब तक अपने बाल सखाओं के साथ कैलाश क्यों नहीं लोटे अब तुम ही बताओ हम गौतम रिशी को कैसे संतुष्ट करें मयूरेश्वर ने गौतम रिशी के आश्रम में उत्पात मचाकर भयानक भूल की है उसने हमारा पुत्र होने के नाते हमारा नाम अप्रतिश्चित किया है उसे इस भूल का दंड अवश्य मिलेगा आने दीजे उसे नहीं नहीं देवी पार्वती हम गणेश को दंडित करव यग्येश्वर शिव और यग्येश्वर शिवा का पुत्र तो संसार के लिए एक आदर्श है यदि वो इस प्रकार की उत्दंडता और उत्पात का कारे करेगा तो संसार में कौन उनसे शिक्षा प्राप्त करेगा मेरी आप से एक बिंती है महादेव कि आप मयूरेश्वर को समझाएं रिशीवर उचित कह रहे हैं देवी पार्वती आप मयुरेश्वर को दंडित करने का विचार त्याग दें हम स्वयम उन्हें सावधान कर देंगे कि भविश्य में ऐसी भूल कदापी नहों महादेवी मयुरेश्वर ने प्रथम बार ऐसा उत्पात किया है इस ब मयुरेश्वर की आयू के बालक शमा का अनुचित लाब उठाते हैं जिसे संसार में अगर पुजा का इस्थान प्राप्त हो उसके कारियों से किसी को कश्ट नहीं होना चाहिए माता तो क्या आप वास्तों में मयुरेश्वर को दंडित करेंगी बालक के उज्वल भविश्य के लिए ही माता पिता उसे दंडित करते हैं आप निश्चिंत रहें रिश्वर भविश्य में मयुरेश्वर ऐसी भूल नहीं करेगा जगत माता पार्वती जो भी करेंगी उस प्रणाम रिशीवर प्रणाम माता अहल्या यदि हमसे जाने अंजाने में कोई अपराद हुआ हो तो हमें शमा कर दें हे प्रिय अगर पूजी मयूरेश्वर आपने एक शमाय आचना करके अपने सारे जाने और अन्जाने में किया प्रादों से मुक्ति प्राप्त कर ली है यशस्वी भवा माता अपने क्रोद का त्या Kath करे मयूरेश्वर की ओर से मैं आपसे शमाय ाचना करता हूं इससे डंडित ना करे माता तुम्हें मयूरेश्वर की ओर से शमाय आचना करने की आवेशाक्ता नहीं है कुमार जब मैयूरेश्वर ने गौतम रिशी के आश्रम में उत्पात मचाया था तो तुम सब ने उसे क्यों नहीं रोका शांत क्यों खड़े हो मेरे प्रेश्रा का उत्तर क्यों नहीं देते उत्पात तो हम सबने मिलकर मचाता बड़ी भाईया दोशी हम सब है क्योंकि हमें भूख लगी थी कुमार भूख लगने पर भोजन को पाना तो हर प्राणी का अधिकार है यह अधिकार दिलाने के लिए मयूरेश्वर ने इनकी सहायता की इसमें अपराद कैसा पिताश्री भोजन प्राप्त करना अपराद नहीं है किन्तु नीजी संपत्ति नहीं होते उस पर समाज के हर प्राणी का समान अधिकार होता है किन्तु मनिश्य लोक में हर दिन एक नई परंपरा जन्म लेती है जिसके कारण आज रिशिमुणी भी इन आश्रमों को अपनी निजी संपत्ति समझने लगे हैं जिस स्थान पर रिशीमुनी, यग्य, आराध्ना, पूजापाच और निवास करते हैं वो स्थान तो उनका ही कहा जाएगा ना नहीं कुमार, कहने को तो प्राणी का जीवन भी अपना नहीं है अर्ठाच? अर्थात प्राणी का जीवन भी परमात्मा की इक्षा के अधीन है जिस प्रकार प्रतेक प्राणी को भूमी प्रकृति और प्रमात्मा की देन है उसी प्रकार भोजन फल भूल सभी कुछ प्रकृति और प्रमात्मा की देन है संग्रह की प्रवर्ति रखने वाले मनुष्य इन्हें अपना मानने की भूल कर बैठते हैं जो अनुचित है इसका अर्थ हुआ कि मयूरेश्वन ने कोई अपराद नहीं किया अर्थ तो यही हुआ कुमार कार्थिके परन्तु इस अर्थ को तुम्हारी माता माने तभी इस अ प्रेसाथ तुम्हारी माता नारायन नारायन हरी हरी शीमन नारायन नारायन हरी हरी शीमन नारायन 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 तेरा उत्पात सारी सीमाय तोड़ चुका है मयूरेश्वर शेव पारवत्ती का पुत्र होने का लाब उठाकर तु अपनी मनमानी करता है रिशी मुनियों को सता कर तो हमें चारो और आप मानित करवाता है हाँ माता श्री आप मयूरेश्वर को डंडित ना करें जिस अपरात का डंड आप मयूरेश्वर को दे रही है वो उसने अकेले नहीं किया ये सब भी उसके दोशी है मयूरेश्वर को मेरे दर्ण से बचाने के लिए तुम असत्य कह रहे हो कुमार मैं सत्य कह रहा हूं माता स्वयम इन सब नहीं मुझे सत्य से परिजित कराया है मैं जानती हूं मयूरेश्वर को बचाने के लिए यह सब असत्य कह सकते हैं इसलिए मैंने इंसे कुछ नहीं पू कि ना रायन ना रायन अगर पूजी मयुवरेश्वर को इस प्रकाद दंडित ना करे माता इसका परिणाम अनर्थ कारी हो सकता है तुम बिना बुला यहां क्यों प्रकट हो गए नारत मैंने तो तुम्हें आमंत्रत नहीं किया तुम मुझे किसी परिणाम का भय न दिखाओ अप राधी पूत्र को दंडित करना माता का करता भी होता है शांत हो जाए माता कृप्या शांत हो जाए मैंने कहा ना देवरिशी आप माता और पूत्र के मध्य ना आए एक बात कहूं माता आप मुझ पर क्रोध तो नहीं ना मैं तुम्हारी चतुराई जानती है मरी रेश्वर परन्तु आज तुम्हारी किसी भी बात से मेरा क्रोध शांत नहीं होगा कोई तुम्हारे नाम का उलाना लेकर कैलाश आए ये मुझे परी नहीं मेरी बात सुनतो ले माता कहो क्या कहना चाहते हो आप मुझे इसी कार इतना कठोड दंड दे रही है ना क्योंकि मैं आपका अपना पुत्र नहीं हूँ आप मुझसे सौतेला व्यवार कर रही है न माता ना रायन ना रायन हे मयूरेश्वर आपको दंड देने का माता कव देश्य पुण हुआ अब यदि आप आगया दें तो मैं आपकी ये लोहो शंकला खोल दू नहीं देवर्शी मैं अपनी माता के न्याय का अपमान नहीं करना चाहता नहां रायन ना रहें ये मयूरेश्वर तो क्या आप इसी लोहो शंकला में बंदे रहेंगे नहीं देवर्शी, मेरे इस मयूरेश्वर अवतार का उद्देश इस घटना के साथ पूर्ण हुआ अब मैं इसी स्वरूप में इस कैलाश की और आप सब की विदा लेकर श्री महागणेश के पास जा रहा हूँ ओम श्री महागणेशाय नमा ओम श्री महागणेशाय नमा ओम श्री महागणेशाय नमा झाल झाल